हेलो स्टोडेंट, टाय मंकीता साहू, यो टीचर तो देखें, जो मैंने आप लोग को लास्ट वीडियो सेंड की थी तो उसमें मैंने आप लोग को शांग ताथा शाइन काल खतम हुआ था आपका मतलब जिए जो टॉपिक था शांग और शाइन काल दाइनस्टी थी उन्हों पर अपना अधिकार स्थापीद कर लिया, उसके बाद चाउ शासक को ने और एक सक्ति के रूप में उभरे उसके बाद चाउ शासक थे उन्होंने इसको दो काल में डिवाइट किया gitu, इसको चाउ काल को इसमें जो प्रथम काल है उसमें जो राजधानी उन्होंने बनाई प्रथम काल में वो सेंजी प्रांत को बनाई थी और जो सेकेंड डुतिय काल है उसमें लोयांग को इन्होंने राजधानी बनाई फिर Confuses जो चीनी धार्शनिक था उसने पूरवी चाव को टू पार्च समें डिवाइड किया दो भागों में बाटा था बसंथ और पतज़त इन दो भागों में Confuses ने डिवाइड किया था फिर इसमें जो है इस युग में चावुकाल में अंतेस्टी संसकार और कर्मकार धार्मी कर्मकार बहुत बढ़ गये थे मतलब रत्यकों को दफनाना इन्होंने बहुत प्रभाव साली डंग से स्टार्ट कर दिया था और इसमें जो इसको कनफूसस ने बताया हुआ है कि ये चावुकाल वो स्वर्ण यूग कहा जाता है क्योंकि आध्रबार में इनकी साहित तकला और संगीत और कलाएं जे सारी इनको प्तोसाहन मिला इनको चरम सीमा तक पहुँच आया गया इसलिए कन्फूसस ने चाउ डाइनेस्टी को जो है golden period बताया हुआ है फिर कन्फूसस ने बताया यहाँ पे कि जो चाउ शारसक थे वो अपने धार्मी को देश से लिखते थे पात्रों पर इसी से इतिहास के बारे में जानकारि मिलती है तो इस यूग में कला के अधिक नमूने नहीं प्राप्त हुए हैं इनकी जो पात्रों पर लिखावट हैं उन्हों ने उसका इस्थान ले लिया था कलाओं पा इस्थान ले लिया था और इसमें मचलियां भी बनाई गई थी पीछे मुर कर देखती हुई एक शिडिया बनाई गई थी और चकरदार एक पूछ वाला जानवर बनाया गया था एक अलग प्रकार का वो जानवर बनाया हुआ था तो अब देखते हैं कि इस वीडियो में इनकी कौन-कौन से कलाएं और प्राप्थी हैं अनेक पात्रों की आकृतियों के केंद्र में यां ततत Stand मिला हुआ है तो उनमें सेंडर में यांग प्रकार नहिए थी तो एक का मतलब हो तो ये जो यांग और इंग है तो ये देखिए एक तरफ यहां पर रुपर की तरफ है इसकसर और रुपर नीचे की तरफ यह चक्क्रदार बनाया जाता था यांग और ऑफिप्रट्वीयव हैं पर बनाई जाती थी कऊ चाऊ यूंक की चीन का शास्त्री यूंक भी कहा जाता है इस युग की कला में विदेशी विचारों तथा तक्नीकों का समाविस्ट किया गया जो नए बारा अभिप्राय इस कला में समाविस्ट हुए उनमें घंटा नौका पटियां तथा भारी आलंकरण प्रमुख है तो देखी कनफूसस ने इसको गोल्डन पीरियड तो बताया ही है चाउडाइनिस्टी को चाउड काल को लेकिन इसको जो है शास्त्री युग मतलब क्लासिकल पीरियड भी कहा जाता है चाउड को इस युग की जो कला थी उसमें विदेशों के विचार और टक्नीकों का भी समाविस्ट मतलब प्रियोग हुआ है समलित की गई है और इसमें जो नए अभिप्राई तक्नीकों को अपनाया गया है, विदेसी विचारों को अपनाया गया है, इसमें 12 नए कलाई अभिप्राई में आये, कला में समाविस्ट हुए, मत fáb बाणी अलंकरण ये चीज़े बनाने, भारी आलंकरण प्रमुक है, जोड़ा किसको जोड़ा देश-विदेश की विचार और टेक्निकों को इस युग में कान से पर जडाओ का कार इनलेवर की भी आरंब हुआ इसमें ज्यामती आकरतियां प्राकरतिक आखेट द्रश्ट आधियंकित हुए दरपणों के प्रस्ट भाग पर इस प्रकार की विसेश कारीगरी मिलती है तो देखिए जो चाउ काल था तो इसमें काल से पर जडाओ का कार मिलता है तो जडाओ आप लोग को आई थिंग पता होगा नहीं पता होगा तो मैं बता देती हूँ थूंसके जलाओं का कार्य होता है इसमें अलग से चीजे जो है कास्टmitt यह फिर मिटी पर कहीं पर भी जराक्ष किया जा ज़ा सकता है पहले engraving करते हैं फिर मिभी नप्रकार की चीजें चिपकाते हैं गैटे है तो इस टाइम पर क्या हुब nIf पर करते थे कान से पर करते थे इसमें ज्यामति आकरतियां जवेटिकल से अपसका भी यूज हुआ है और प्राकृतिक आखेट आखेट मतला होता है शिकार तो प्राकृतिक आखेट का जो द्रश्ट है चित्रड है वो भी यहां पर सीन देखने को मिला हुआ है शिकार और पीछे की तरह एक फ्रेम डिजाइन करते थे तो उन पे भी जड़ाओ वर्क देखने को मिलता है चाव यूग में तो देखते हैं आगे क्या है इसमें हम देखिए कनफूसस ने जो है दो भागों में पूरवी चाव को डिवाइट किया था तो वो बसंत और पत्जड मैंन सर डिटेल में पढ़ेंगे कि क्या है क्योंकि कनफूसस वात कई बारे और कनफूसस के बारे में लिखने को आ जाता है चाव डाइनस्टी के अंतरगत और यह नहीं देते हैं कई बार कोश्चन की चाव काल के बारे में लिखिए बस वो कनफूसस के बारे में पूछ लेते ह जो 722 इसापूर से 481 इसापूर तक चला था चाउस आसनकाल के अंतरगत बसंत तथा पत्जड के युग में चीन में लोहे का प्रियोग हुआ और खेती के सुधरे उपकरण प्रियोग में आने लगी तो देखे जो 44 आसनकाल है इसके अंतरगत बसंत और पत्जड जो युग कनफूसस ने बताया है तो इसमें क्या हुआ चीन में लोहे का प्रियोग होने लग गया देखे मैंने आप लोग को अभी तक अस्थी उपकरण बताया कास्ट से उपकरण बताये बने हुए कांसी से बनाए, मिती से बताये, म्रण पात्र बताये लेकिन अभी क्या है इसमें पसंत और पत्जड जो युग बताया इसमें लोहे का प्रियोग मानव करने लग गया था जो चाउशासनकाल की लोग हैं वो करने लग गये थे इससे क्या हुआ, खेटी में और भी जो सुधरै उपकरण बनाने लगए जो खेटी में यूज हो, उस तरी के उपकरण बनाने लगए और यह प्रयोग में लाने लगए किससे बने हुए लोहे के बने हुए प्रसिद्य चीनी दार्शनिक कन्फूसस इसी युग में हुआ जिसने अपने समय से पूर्व के समस्थ ग्यान का संकलन किया जो अब तक केवल उचे राजि के अधिकारियु तक ही सीमित था अब देखिए जो प्रसिद्य दार्शनिक कन्फूसस है तो बताया मैंने आप लोग को कि कन्फूसस जो है वो चीनी दार्शनिक था तो इसने क्या किया इस युग में चावुकाल में इसने जो पहले का ग्यान था पूर्व ग्यान था सारा समस्थ ग्यान था उसको एकत्रित क तक ही सीमित था तो इसने उन सब चीजों को एकत्रित करके अपने ग्यान के भंडार में उसको समलित कर लिया कन्फूसस ने इस ग्यान को प्रत्यक जिग्यासूं को देने की खोशना कर दी देखे जो उपर लाइन बताई हुई है कि राज जी की अधिकारियों तक ही सीमित था जो पूरो ग्यान है वो बस अधिकारियों अधिकारी ही उनके बारे में जानते थे तो उसके जिग्यासू तो उनको भी घ्यान प्राप्त कराऊंगा उनको भी यह घ्यान दूंगा अपने संकलन में उसने लोग कवітाओं एवام घीतों को भी समलिद कर लिखा है तो यहाँ पर लोग होगा आप लोग सही कर लिजेगा तो अपने संकलन में लोग कविताओं को उसने और गीतों को भी समलित कर लिया मतलब इन सारी चीजों के साथ साथ जो पूर्वी ग्यान था उसके साथ साथ इसने जो कविताव और गीतों को भी महातु दिया और जो उसका संकलन था उसमें उसने समलित कर लिया मृत्यू के पशाथ उसे राज की दार्षनिक के पद से सम्मानित किया गया देखिए जहां पे जो दार्शनिक था ये कन्फूसस तो जब ये मर गया इसके मृत्यू के पश्यात इसको एक सम्मान दिया गया तो क्या था वो राजिकी दार्शनिक ये इसका पद था जो मृत्यू के पश्यात इसे प्राप्थ हुआ किसको प्राप्थ हुआ कन्फूसस को जो इज्म है वो उसने दिया हुआ है सिधान्त अब आगे दिखते हैं राज की जीवन राजसभा शिक्षा अकादमियों चित्रन के विशय समाजिक आचरण संसकार तथा उत्सो सभी पर उसकी सिक्षा और आदर्शों का प्रभाव पड़ा जो देखें जो चीन की राज की जीवन था राजसभा थी शिक्षा के जो अकादमी थे और चित्रन के विशय थे समाजिक विशय थे उन सब पर उत्सो पर इन सब पर जो है वो कन्फूसस का प्रभाव पड़ा जो इसका शिक्षा और आदर्शों का प्रभाव था वो उनके ज जीवन पर पड़ा किसके जीवन पर चाव डाइनस्टी के जो लोग थे उनके जीवन पर पूर्वजो राजाओं वीरों के चित्र अधिक महत्यपूर्ण हो गए और चित्रकला को कविता की सहायक मान लिया गया अब देखिए क्या हुआ इस टाइम पे इस टाइम पे बसंद पचजड के युग में जो पूर्वज थे राजा थे वीरो थे तो इनके चित्र हैं अधिक महत्यपूर्ण माने जाने लग गए और जो नॉर्मल चित्रकला थी वो कविता की सहायक सहायक मतलब चीन के शासकों की सिक्षा के लिए शाही अकैडमी पहले से ही कारेरत थी, कन्फूसस ने शाही अकैडमी की सिक्षा पद्धती को भी प्रभावित किया, अब देखें जो चीन के शासक थे, उनके लिए एक शाही, मतलब इनके लिए जो है रॉयल अकैडमी बनाई जाती थी, वो पहले से वहाँ पे बनी हुई थी, जो Confuses जो है, उसने इनकी जो सिक्षा पद्धती थी, जो इनकी पढ़ाने के टेक्नीक थी, तो उन पर भी इसका प्रभाव पढ़ा किसका Confuses का, अब आगे देखते हैं, बेक्ती की सिक्षा के लिए उसने जो पार्ठिक्रम निर्धारित किया, उसमें निम्नाकित छे कलाओं का समावेश किया, आप देखिए उसने जो बताया मैंने भी कि सिक्षा पद्धती पर इसका प्रभाव पढ़ा, तो उसने जो है, जो उनका स्लेबस था, तो उसने जो नि फस्ट है ली में आता है धार्मिक अनुस्ठान मतलब धर्म से रिलेटर्ड जो भी चीज़े हैं वो सारे किसमें आती थी ली धार्मिक अनुस्ठान और सेकेंड थी इसकी यू एह यू एह में क्या है संगीत अब देखें हमारे यहां पर तो संगीत बोला जाता है लेकिन चीन जो है कविता को भी जोड़ा और फोर्थ है शू, शू मतलब होता है राजनितिक लिखन और फिफ्थ थी इसकी रथविद्या और शिक्स थी इसकी धनूर विद्या मतलब होता है जो धनूस बार्ण चलाना सिखाते हैं तो उसको धनूर विद्या कहते हैं और रथविद्या भ ह fim गारत हो टे होताई उनको भी उनके साथ दफना देते थे जीविट gerne देते थे तो कन्फूसस ने किया किया कन्फूसस में राजाओं के सासर सेव गुगझ तथा परिवार जनों को जीवित है निखा पर गाडने होगा ये करने करफ लिखा है तो यहां पर जीवित गाडने से रोका था उनकी खिलोने की रूप में प्रतक्रतियां दफनाने की प्रता आरंब की तो क्या करते थे जो राजा महराजा होते थे उनके साथ जीवित उनके परिवार जन होते थे जिनकी इक्षा होती कि हाँ हमें इनके साथ दफनाया जाए तो उनको भी दफनाते थे और उनके जो सेवक होते थे तो राजा महराजाओं के साथ उनको भी जीवित दफना देते थे तो क्या किया कनफूसस ने कनफूसस को लगा कि हाँ ये चीज़े तो गलत है कि जीवित इंसान को भी राजाओं मतलब जैसे सेवक है तो उसकी तरह का एक कोई खिलोना उसकी जो थोड़ी सी प्रतिकरती मतलब उसकी अनुक्रती प्रतिछाया उसने बनानी स्टार्ट की और क्या किया उसके साथ दफनाना स्टार्ट किया किसके साथ जो मृत्तक होते थे राजा मारा जाओं उनके साथ दफन सब्भेता की अनेक बातों की जानकारी प्राप्त हो रही है तो देखिए क्या हुआ जब वो जीवित इंसान को दफनाते थे तो उससे हमें बहुत सारी इतिहास संबंदी जानकारी नहीं मिलती है लेकिन जब उनके साथ साथ खिलाओनों को दफनाया जाने लग गया उनके साथ तो इन्हीं उससे सो के अधार पर सभेता की जानकारी मिलती है तो देखिए जो आपको नेक्स्ट पढ़ाऊंगी जो नेक्स्ट वीडियो होगा आपका होगा कन्फूसास्वात कन्फूजियन इस्म जो होगा वो पढ़ाऊंगी तो अभी जो आपका पत्द बसंत और पत्जड युग था वो यहीं पे जो है खताम हुआ और अगर आपको इससे रिलेटेट कोई भी चीज नहीं समझ में आई हो कोई भी वर्ड कोई भी चाइनिज जो वर्ड यूज किये गये हैं उनके बारे में अगर आपको कुछ पूछना है तो मैसेस करें थाइंक यू